जय हिंद दोस्तों, आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं इंडियन आर्मी अपकमिंग नई भर्ती के बारे में। अगर आप भी इंडियन आर्मी की नई भर्ती का इंतजार कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए है, क्योंकि आज की इस वीडियो में जानेंगे जो आपका अपकमिंग इंडियन आर्मी की नई भर्ती होने वाला है, इसके अंतर्गत जो है क्या-क्या आपको बदलाव देखने को मिलेंगे। इसके अलावा दोस्तों इस भर्ती के अंतर्गत टोटल पोस्ट क्या रहेगा और इसकी कंप्लीट डिटेल्स आज की इस वीडियो में जानेंगे, और इसकी फॉर्म अप्लाई डेट जो है कब आपका रिलीज होगा ये भी आज की इस वीडियो में आपको बताएंगे। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे बात करें ज्वाइन इंडियन आर्मी के अंतर्गत इस बार जो है आपका पोस्ट कितना रहने वाला है, यानी कि टोटल पोस्ट की बात करें तो देखिए दोस्तों इस बार जो आपका इंडियन आर्मी का भर्ती है इसमें यहाँ पे पोस्ट की बात किया जाए तो आपका जो है यहाँ पे पचास हज़ार प्लस जो है पोस्ट देखने को मिलेगा, यानी कि ऑल इंडिया से पचास हज़ार प्लस कैंडिडेट का जो है सिलेक्शन होने वाला है। क्योंकि दोस्तों अभी जो है इंडियन आर्मी के अंतर्गत काफ़ी सारे पोस्ट जो है वैकेंट है, यानी कि खाली है। और इसको लेकर हाल ही में एक न्यूज़पेपर में मैंने आप सभी को आर्टिकल दिखाए थे, जहां पे बताया गया था मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के द्वारा जो है कि अभी जो है इंडियन आर्मी के अंतर्गत काफ़ी सारे पोस्ट वैकेंट है। तो इस बार जो आपका भर्ती होने वाला है उसके अंतर्गत आपको काफ़ी ज़्यादा पोस्ट जो है देखने को मिलेगा। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे बदलाव की बात करें तो देखिए दोस्तों अभी जो है इंडियन आर्मी के अंतर्गत जो है दो टॉपिक पर आपका बदलाव की बात जो है यहाँ पे किया जा रहा है, यानी कि भारतीय सेना के तरफ से मांग किया जा रहा है कि दो जो है चेंजेस करने के लिए। एक तो आपका ये है कि एज लिमिट जो है आप सभी को बता दें एज लिमिट जो है तेईस बरस करने के लिए, यानी कि मैक्सिमम जो है तेईस बरस। और इसके अलावा एक ये भी है कि आप सभी को पता है कि अभी जो है चार साल के लिए आपका जॉब रखा गया है, जिसमें से मात्र पच्चीस परसेंट कैंडिडेट को ही परमानेंट किया जाएगा। लेकिन भारतीय सेना के तरफ से मांग ये हो रहा है कि अब जो है फिफ्टी परसेंट, यानी कि भारतीय सेना जो है सरकार से मांग कर रही है कि अभी जो है फिफ्टी परसेंट यहाँ पे इसे कर दिया जाए, यानी कि पच्चीस परसेंट से बढ़ाकर फिफ्टी परसेंट कैंडिडेट को जो है परमानेंट करने की यहाँ पे मांग किया गया है। और इसके अलावा एज लिमिट जो है इक्कीस बरस जो अभी आपका मैक्सिमम है इसे बढ़ाकर तेईस बरस करने के लिए, और ये मांग जो है भारतीय सेना केंद्र सरकार से जो है कर रही है। तो देखिए दोस्तों ये तो आने वाले समय में पता चलेगा कि ये फिफ्टी परसेंट हो रहा है या नहीं, या एज लिमिट जो है तेईस बरस हो रहा है या नहीं, लेकिन ये जो है दो बदलाव आपके आने वाले समय में देखने को मिल सकता है। अब दोस्तों यहाँ पे आप में से सभी स्टूडेंट का ये भी सवाल था कि इस बार जो आपका भर्ती होने वाला है इसके अंतर्गत एज लिमिट जो है कब से काउंट किया जाएगा। तो चलिए दोस्तों सबसे पहले तो यहाँ पे हम एज लिमिट काउंट के बारे में बात करते हैं। तो देखिए दोस्तों अगर आपका डेट ऑफ बर्थ, यहाँ पे आप सभी को बता दें, अगर आपका डेट ऑफ बर्थ एक अक्टूबर दो हज़ार तीन से लेकर, यहाँ पे आप सभी को बता दें एक अक्टूबर दो हज़ार तीन से लेकर एक अप्रैल दो हज़ार सात के बीच, एक अक्टूबर 2003 से लेकर एक अप्रैल 2007 के बीच अगर आपका डेट ऑफ बर्थ है तो आप आने वाले भर्ती में जो है फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों अगर यही जो है तेईस बरस अगर आपका एज लिमिट कर दिया जाता है तो इसमें दो बरस और आप सभी माइनस कर दीजिएगा, आपका 2001 हो जाएगा। लेकिन अभी तेईस बरस आपका किया नहीं गया है, इसलिए अभी इक्कीस बरस जो है इसके अकॉर्डिंग आपको बता रहे हैं। तो एक अक्टूबर 2003 से लेकर एक अप्रैल 2007 के बीच अगर आपका डेट ऑफ बर्थ है तो आप फॉर्म फिल कर सकते हैं। लेकिन अगर एज आपका तेईस बरस किया जाएगा तो ये आपका हो जाएगा एक अक्टूबर जो है 2001। तो अभी तो ये जो है एज लिमिट आपका जो है इंक्रीज नहीं किया गया है, लेकिन आने वाले समय में ये हो भी सकता है। इसके अलावा आप सभी को पता है कि इसमें जो है अग्निवीर जीडी के अंतर्गत टेंथ पास आपका रहेगा 45% मार्क्स के साथ और 33% प्रत्येक सब्जेक्ट में, और साढ़े सत्रह से इक्कीस बरस आपका एज लिमिट है। और एज कब से काउंट होगा, यानी कि कब से लेकर कब तक होना चाहिए, ये मैंने आप सभी को बता दिए हैं। इसके अलावा दोस्तों टेक्निकल के लिए आपका टेन प्लस टू होना चाहिए, जिसमें फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ सब्जेक्ट और फिफ्टी परसेंट ओवरऑल और फोर्टी परसेंट प्रत्येक सब्जेक्ट में। इसके अलावा दोस्तों कलर की बात करें तो टेन प्लस टू जो है आर्ट साइंस या कॉमर्स किसी भी स्ट्रीम से अगर आप किए हैं और फिफ्टी परसेंट यहाँ पे जो है सिक्सटी परसेंट ओवरऑल और फिफ्टी परसेंट अगर प्रत्येक सब्जेक्ट में है तो आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद ट्रेड्समैन की बात करें तो इसमें जो है टेंथ पास होना चाहिए और प्रत्येक सब्जेक्ट में तैंतीस परसेंट। और एट लेवल का जो ट्रेड्समैन है इसमें जो है एट पास होना चाहिए और प्रत्येक सब्जेक्ट में तैंतीस परसेंट। वहीं यहाँ पे वुमेन की बात करें गर्ल्स कैंडिडेट के लिए तो यहाँ पे 45 परसेंट ओवरऑल और 33 परसेंट प्रत्येक सब्जेक्ट में और टेंथ पास होना चाहिए। तो ये तो क्वालिफिकेशन है और इसके बारे में आप में से लगभग सभी स्टूडेंट को जो है पता होगा। इसके अलावा दोस्तों इस भर्ती के अंतर्गत जो आपका हाइट का डिटेल्स है तो इसमें हाइट आप सभी को पता होगा। यहाँ पे एक बार आप सभी देख लीजिए। हाइट की बात करें तो यहाँ पे अगर यहाँ पे देखेंगे, यहाँ पे जितने भी स्टेट दिया गया है इन सभी अगर आप स्टेट से हैं तो आपका जो है सोल्जर जीडी और ट्रेड्समैन के लिए ये आपका हाइट रहेगा, टेक्निकल के लिए ये रहेगा और कलर के लिए ये आपका रहने वाला है। इसी तरह से दोस्तों अगर आप सभी इन सभी स्टेट से बिलोंग करते हैं तो आपका यहाँ पे जीडी और ट्रेड्समैन के लिए 170, यहाँ पे टेक्निकल के लिए भी 170 और कलर के लिए एक सौ बासठ सेंटीमीटर रहेगा। अगर आप सभी इन सभी स्टेट से बिलोंग करते हैं तो आपका जीडी एंड ट्रेड्समैन के लिए एक सौ उनहत्तर, टेक्निकल के लिए एक सौ उनहत्तर और कलर के लिए एक सौ बासठ रहेगा। अगर आप सभी इन सभी स्टेट से बिलोंग करते हैं तो जीडी एंड ट्रेड्समैन के लिए एक सौ अड़सठ, अड़सठ, टेक्निकल के लिए एक सौ सड़सठ और कलर के लिए एक सौ बासठ रहेगा। अगर आप सभी इन सभी स्टेट से हैं तो एक सौ छियासठ सेंटीमीटर जीडी एंड ट्रेड्समैन के लिए, टेक्निकल के लिए एक सौ पैंसठ और कलर के लिए एक सौ बासठ रहेगा। तो यहाँ पे देख भी सकते हैं, ऊपर की तरफ देखेंगे यहाँ पे जीडी एंड ट्रेड्समैन का है, उसके बाद टेक्निकल का, उसके बाद कलर का। तो ये तो आपका जो है हाइट का डिटेल्स है।
तो इसके बारे में तो ऑलरेडी आप में से सभी स्टूडेंट को जो है पता होगा। तो दोस्तों अब यहाँ पे बात करते हैं कि जो आपका ये भर्ती है ये कब रिलीज होगा, क्योंकि भर्ती का जो है काफ़ी स्टूडेंट बेसब्री से इंतज़ार कर रहे हैं। तो देखिए दोस्तों, भर्ती की बात करें तो आपकी जो नई भर्ती है वो आपका रिलीज होने वाला है नवंबर मंथ में। आप सभी को बता दें नवंबर 2023 में जो है आपका नई भर्ती रिलीज होने वाला है। तो आप सभी अभी वेट कीजिए, अभी जो है थोड़ा टाइम है, नवंबर मंथ में जो है आपका ये भर्ती आने वाला है, क्योंकि अभी प्रीवियस भर्ती का जो है फाइनल रिजल्ट आपका रिलीज नहीं किए गए हैं। तो पहले प्रीवियस ईयर की जो भर्ती है उसे आपका कंप्लीट करा लिया जाएगा, उसके बाद ही आपका भर्ती ये आएगा। तो नवंबर 2023 में आपको भर्ती देखने को मिल जाएगा और इस बार पोस्ट की संख्या जो है आपको ज़्यादा देखने को मिलने वाला है प्रीवियस भर्ती के तुलना में। तो I hope आप सभी समझ गए होंगे। कोई भी सवाल हो कमेंट सेक्शन में बताइए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।